ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱡ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱞᱮ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱮᱫᱟ ᱥᱤᱢ ᱥᱩᱠᱨᱤ ᱜᱟᱹᱭ ᱰᱟᱝᱨᱟ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱵᱟᱨᱦᱮ ᱠᱚᱨᱮ ᱦᱚᱸᱞᱮ ᱠᱟᱨᱡᱟᱭᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱜᱚᱴᱟ ᱜᱮᱞᱤᱧ ᱟᱥᱮᱱ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ ᱱᱩᱭᱟᱜ ᱡᱤᱣᱤ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱟᱨ ᱱᱤᱛ ᱫᱷᱟᱹᱨᱤᱡ ᱛᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱨᱟᱱ ᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱫᱟᱭᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱱᱩᱭ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱢᱚᱡᱽ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱛᱮ ᱵᱩᱜᱤ ᱟᱨ ᱢᱚᱡᱽ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱛᱮ ᱨᱟᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾
ये बताइए कि एक दो साल के बच्चा जो है कैंसर जैसे गंभीर बीमारी से जूझ रहा है और तमाम जो है प्रशासनिक व्यवस्था वो फेल, चाहे जनप्रतिनिधि हो या प्रशासन के लोग, ये इस बच्चे के घर तक नहीं पहुंच पा रहे हैं इसकी सुध लेने के लिए। क्या कुछ कहिएगा इस पर?
आज जैसे हम लोग यहाँ आए और पता चला कि इनका लगभग तीन महीना सात दिन हो चुका है और अभी तक यहाँ के स्थानीय जो हमारे यहाँ के प्रतिनिधि हैं, खासकर यहाँ के बीडीओ साहब हैं, यहाँ के जो स्थानीय और भी जितने भी जनप्रतिनिधि हैं, अभी तक न आना क्या दर्शाता है? मतलब इतनी असंवेदनशीलता हमारे आदिवासी समाज के बच्चों के लिए और ये ऐसी बीमारी जो जिसमें हमको नहीं लगता कि इन गार्जियनों को कहीं दूसरे जगह जाना चाहिए। इसमें लोग को खुद आना चाहिए। यहाँ के जितने जनप्रतिनिधि हैं, यहाँ के जितने इस यहाँ के लोग हैं, उन लोगों को तो खुद आना चाहिए हेल्प के लिए। और मतलब दर दर भटक रहे हैं ये लोग। आप इनका घर देख सकते हैं, आप इनका यह देखिएगा तो इतनी स्थिति दयनीय है, मतलब क्या ही कहें। मतलब होता है ना कि आप रोना रो, रोना आ जाएगा आपको देख के। और ये अगर ये सबसे पहली बात तो ये मूलभूत चीज भूख से ये हो रहे हैं, इनके पास खाने पीने के लिए नहीं है। इन्होंने बताया, इसने अपने मवेशी बेच दिया। इनका घर का स्थिति देखिएगा तो अब बहुत ही दयनीय है। सारे मवेशियों को बेच दिया, घर में कुछ नहीं है।
अच्छा, बेहतर इलाज के लिए क्या कुछ आप लोग पहल कर रहे हैं, क्या कुछ आगे का आप लोग करने जा रहे हैं?
बेहतर इलाज के लिए अभी हमारी स्वास्थ्य टीम भी आई हुई है और हम लोग सारा डॉक्यूमेंट्स वगैरह ये सब देखे और जल्द ही हम लोग दो दिन के अंदर ही कुछ अच्छे जगह हम दिल्ली या ये भेजने का प्रयास करेंगे और अच्छे हॉस्पिटल में, अच्छे कैंसर हॉस्पिटल में इनका इलाज करवाएंगे। और झारखंड सरकार से भी हमारी मांग रहेगी, माननीय हेमंत सोरेन जी से भी मांग रहेगी कि जल्द से जल्द इनके लिए व्यवस्था करें। और अभी अगर उचित समय पर अच्छा इलाज मिला तो ये स्वस्थ और बेहतर हो सकते हैं। समय की बस अवहेलना ना की जाए तो।
पैसों की कमी बताई जा रही है, उसको उसको लेकर क्या कुछ कहिएगा?
एकदम सबसे पहले तो जाने के लिए यहाँ उनके पास कुछ नहीं है। और अभी तमाम समाज सेवी जितने भी आ रहे हैं और कुछ कुछ अपने ओर से सहयोग कर रहे हैं, जितने भी लोग आ रहे हैं, बहुत सारे लोगों ने सहयोग भी किया न्यूज़ चैनलों के माध्यम से, आप सबों के माध्यम से, आप लोगों का तहे दिल से धन्यवाद रहेगा। और जितने भी साथी आ रहे हैं, कुछ भी दे रहे हैं, आप सबों से निवेदन भी रहेगा कि जो कुछ भी हो सके अपने समाज के इस सोना बाबू के लिए कुछ डोनेट कीजिए। एक रुपया, दो रुपया, पाँच रुपया, दस रुपया, जितना भी हो सके आप स्वेच्छा से जरूर कीजिए इन बच्चे के लिए। सभी से ये बारंबार निवेदन रहेगा।
आप लोग अभी क्या मदद कर रहे हैं?
अभी हमारे आदिवासी क्रांति सेना की ओर से चावल वगैरह और कुछ कुछ आलू वगैरह, दाल वगैरह लाया गया है ताकि खाने की व्यवस्था इन लोगों को हो सके, क्योंकि अगर आप।